हेलो दोस्तों, मैं पढ़ा रहा हूँ चक्रवृद्धि ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में आज इंस्टालमेंट वाला question बताऊंगा कि इंस्टालमेंट वाला question किस प्रकार से बनाया जाता है। इसमें बहुत लोग फंसते हैं, इसका कैलकुलेशन बहुत ही लंबा होता है, लेकिन आज मैं इतने आसान तरीके से आपको बताऊंगा कि एग्जाम में बहुत जल्दी बनेगा और टाइम की आपका बचत बहुत करेगा। तो आइए देखते हैं। करा एक बिल्डर द्वारा उधार ली गई राशि चार परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष के अंत में पच्चीस सौ पचास रुपया की राशि को दो बराबर किस्तों में चुकता चुकाता है, तो प्रत्येक किस्त की मान क्या है। मतलब कोई सामान लिया हो, किसी से पैसा लिया था पच्चीस सौ पचास रुपया, और वो कह रहा है कि चार परसेंट के दर से दो साल में प्रत्येक दो बराबर किस्त में चुकाया, तो कह रहा है कि प्रत्येक किस्त का मान क्या था। तब इसमें आपको चार परसेंट को पहले फ्रैक्शन में बदलिए। चार परसेंट को फ्रैक्शन में बदलने का मतलब है कि चार बटे सौ, यानी कि चार बटे जो सौ आएगा, परसेंटेज जो दिया हुआ है परसेंटेज के बदले नीचे सौ आएगा। इसको बदलिएगा तो आपका आ जाएगा एक बटे पच्चीस, एक बटे पच्चीस आ जाएगा। तो पच्चीस मूलधन और एक ब्याज, यानी कि अगर जोड़ेंगे इसको तो पच्चीस मूलधन हो जाएगा और छब्बीस हमारा मिश्रधन हो जाएगा। अब यहाँ देखिए, एक तरफ लिखिए प्राइज, एक तरफ पी से प्राइज, एक तरफ आई से इंस्टालमेंट, ठीक है। तो पहला साल है जो पच्चीस के प्राइस से दिए थे, पच्चीस प्राइस दिए थे और छब्बीस रुपये इंस्टालमेंट दिए थे। दूसरा साल इसका स्क्वायर कर दीजिए, दूसरा साल जाएगा तो स्क्वायर करिएगा, तीसरा साल जाएगा तो क्यू कीजिएगा। तो दूसरा साल जाएंगे तो पच्चीस का स्क्वायर हो जाए छः सौ पच्चीस, पच्चीस का प्राइज और इंस्टालमेंट देगा तो इसका छब्बीस का स्क्वायर करेंगे तो छः सौ छिहत्तर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ इसके बाद क्या करना है कि हमारा दो इंस्टालमेंट दिए हैं तो दोनों इंस्टालमेंट बराबर होना चाहिए। तो बराबर करने का मतलब है कि जो सबसे बड़ा इंस्टालमेंट रहेगा उसके बराबर सब कर दीजिए। अब छः सौ छिहत्तर आया, इसमें भी छब्बीस से गुना करेंगे तो छः सौ छिहत्तर आएगा। जब इसमें बराबर इंस्टालमेंट किए तो इधर भी आपको छब्बीस से गुना करना पड़ेगा, ठीक है। गुना छब्बीस किए, इधर भी गुना आपको छब्बीस करना पड़ेगा, ठीक है। अब इंस्टालमेंट बराबर हो गया, ये हमको धन बराबर नहीं करना है, प्राइस बराबर नहीं करना है, इंस्टालमेंट बराबर करना है। तो जितना इंस्टालमेंट में गुना कीजिए उतना ही धन में गुना करना पड़ता है। अब इसको गुना करिए, गुना करने के बाद पच्चीस गुने छब्बीस करेंगे तो आपका आ जाएगा पाँच सौ पचास। पच्चीस गुने छब्बीस करेंगे तो पाँच सौ पचास आ जाएगा, पाँच सौ पचास। अब इसको क्या करें, इसको जोड़ लें तो पाँच और पाँच दो सात, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह, ओहो, पाँच दो सात, छः पाँच ग्यारह, एक बारह, यही आएगा ना जी।
सॉरी यहाँ गुना किया वो गलती है कि पच्चीस छक्का डेढ़ सौ शून्य, अब पच्चीस दूना पचास और पंद्रह पैंसठ आ जाएगा, ये पैंसठ होगा आपका। अब जोड़िए तो आ जाएगा बारह सौ पचहत्तर, ठीक है। अब यहाँ आ गया जोड़ने पर, इसको तो दुगना कर दिए तो जुड़ गया, तो आ जाएगा इसको जोड़ने पर छः तेरह सौ बावन रुपया, ठीक है। ये आ गया हमारा अमाउंट प्राइस, ये आ गया हमारा इंस्टालमेंट, ठीक है। तो यहाँ दिया हुआ है, यहाँ दिया हुआ है कि पच्चीस सौ पचास रुपया हमारा राशि है, पच्चीस सौ पचास रुपया हमारा राशि है, और यहाँ राशि निकल गया बारह सौ पचहत्तर, बारह सौ पचहत्तर। हमें देखिए निकालना है कि प्रत्येक इंस्टालमेंट, प्रत्येक इंस्टालमेंट तो हमारा ये छः सौ छिहत्तर, छः सौ छिहत्तर ये था, ये तो टोटल इंस्टालमेंट हो गया, ये हमारा टोटल इंस्टालमेंट हो गया। तो टोटल निकालने कहेगा तो अब इससे गुना करेंगे, अगर हम प्रत्येक से निकालने कहेगा तो छः सौ छिहत्तर से गुना करेंगे, गुना करेंगे छः सौ छिहत्तर से। अब इसको कैलकुलेशन करेंगे आप, अब इससे काटिए तो <clears throat> बारह सौ पचहत्तर से इसको गुना कीजिएगा, वो काटिएगा तो दो बार में कटेगा। अब छः सौ छिहत्तर को गुना कीजिए आ जाएगा तेरह सौ बावन रुपया। तो तेरह सौ बावन रुपया हमारा आंसर आ गया प्रत्येक इंस्टालमेंट, यानी प्रत्येक इंस्टालमेंट जो दे रहा था तेरह सौ बावन रुपये का वो दे रहा था। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति सोलह सौ सोलह हज़ार दो सौ चौबीस रुपये का नगद भुगतान तथा दो अन्य उतने ही राशि की वार्षिक किस्तें दो अगले वर्षों देने के वादे के साथ एक स्कूटर खरीदता है। यदि ब्याज की वार्षिक दर चार परसेंट ब्याज की वार्षिक रूप से संयोजित हो तो स्कूटर का नगद भुगतान क्या है। अब क्वेश्चन को पहले समझिए। क्वेश्चन में कह रहा है कि एक आदमी स्कूटर खरीदने गया, स्कूटर का जितना कीमत था वो हमें पता नहीं, लेकिन वो क्या किया, नगद में सोलह सौ सोलह हज़ार दो सौ चौबीस रुपया दिया। करा कि अब भाई अभी हम तुम्हें सोलह हज़ार दो सौ चौबीस रुपया दे रहा हूँ, लेकिन अगले दो साल तक हम सोलह हज़ार दो सौ चौबीस, सोलह हज़ार रुपया दो सौ चौबीस प्रत्येक साल देता रहूँगा दो साल तक, तो आपका स्कूटर का कीमत चुक जाएगा। तो हमारा स्कूटर का कीमत कितना है वो हमें निकालना है। तो पहले चार परसेंट को फ्रैक्शन में बदलेंगे। अगर चार परसेंट को फ्रैक्शन में बदलेंगे तो पीछे बदले थे तो कितना आया था, एक बटे पच्चीस। तो एक बटे पच्चीस का मतलब है कि एक तरफ प्राइज लिखिए, एक तरफ इंस्टालमेंट। तो पहला साल पच्चीस प्राइज है, इंस्टालमेंट आ गया, सॉरी थोड़ा दूर लिखिए, गुना करने में सही रहेगा।
ये हो गया प्राइज, ये हो गया इंस्टालमेंट। ये पहला साल पच्चीस और दूसरा साल भी पहला साल छब्बीस इंस्टालमेंट दिए। और दूसरा साल जाने के लिए क्या स्क्वायर करते हैं तो पच्चीस का छः सौ पच्चीस हो जाएगा, छः सौ पच्चीस हो जाएगा। अब इसको फिर छः सौ छिहत्तर हो जाएगा। अब इंस्टालमेंट बराबर कीजिए, क्योंकि इंस्टालमेंट प्रत्येक साल बराबर दे रहा था, तो इंस्टालमेंट बराबर करने के लिए इसमें गुना करेंगे हम कितना से, इसमें हम गुना कर देंगे, इसमें गुना करेंगे छब्बीस से, अब इसमें भी गुना करेंगे हम छब्बीस से, इंस्टालमेंट बराबर हो गया, धन बराबर हो या ना हो। अब इसको गुना करके जोड़े थे तो आया था बारह सौ पचहत्तर, अब इसको तेरह सौ बावन। अब जोड़िए तो ना जोड़िए कोई फर्क नहीं पड़ता। हमें दिया हुआ है कि प्रत्येक इंस्टालमेंट, प्रत्येक इंस्टालमेंट सोलह सौ, सोलह सौ, सोलह हज़ार दो सौ चौबीस रुपया था, तो प्रत्येक इंस्टालमेंट यहाँ पे क्या दिया हुआ है हमें छः सौ छिहत्तर, तो छः सौ छिहत्तर रुपया प्रत्येक इंस्टालमेंट। और हमें क्या करना है, निकालना कितना मूलधन, तो मूलधन निकालना तो बारह सौ पचहत्तर से गुना करेंगे। अब छः सौ छिहत्तर को कितना बार गुना करेंगे कि सोलह हज़ार दो सौ चौबीस आ जाएगा, तो चौबीस से गुना कर दीजिए, इसको काटेंगे तो आपको चौबीस से कटेगा, और चौबीस से अगर गुना कर रहे होंगे इसको तो आ जाएगा हमारा कि तीस हज़ार छः सौ, तीस हज़ार छः सौ रुपया आ जाएगा इसका। अब ये मूलधन नहीं आया, ये मूलधन क्यों नहीं आया कि हम दो इंस्टालमेंट था उसका मूलधन आया कि दो इंस्टालमेंट इस मूलधन पे दिए थे। स्कूटर और नगद जिसमें भुगतान किए थे, नगद हम कितना दिए थे, सोलह हज़ार, सोलह हज़ार दो सौ चौबीस रुपया दिए थे जी, सोलह हज़ार दो सौ चौबीस रुपया दिए थे। अब इतना हम ऐड कर देंगे तो स्कूटर का नगद भुगतान आ जाएगा, यानी कि चार और दो, चार आठ दो छः दो आठ और छः और आगे छः, मतलब छियालीस हज़ार आठ सौ चौबीस रुपया का हमारा स्कूटर था। ठीक है, समझ में आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कैसे करेंगे अब वो देखिए। अब है कि कमल ने अड़सठ सौ रुपया उधार के रूप में लिए, मतलब अड़सठ सौ रुपया किसी के पास से उधार लिया, दो समान वार्षिक किस्तों में भुगतान किया जाना है, तो यदि वार्षिक रूप से संयोजित ब्याज की दर साढ़े बारह परसेंट है तो प्रत्येक किस्त की राशि क्या है। अब दर साढ़े बारह परसेंट है तो साढ़े बारह परसेंट को फ्रैक्शन में बदलिए, दर को फ्रैक्शन में बदलिए, तो दर को फ्रैक्शन में बदलेंगे तो हमारा कितना आएगा, तो साढ़े बारह परसेंट को बारह दूना चौबीस एक पच्चीस बटा दो यानी कि दो सौ एक बटे आठ, यानी फ्रैक्शन हमारा आ जाएगा एक बटे आठ।
एक बटे आठ आ जाएगा फ्रैक्शन। अब एक तरफ प्राइज लिखिए, एक तरफ इंस्टालमेंट लिखिए। प्राइज पहला साल दिए थे आठ, तो दो पहला साल इंस्टालमेंट कितना नौ। अब दूसरा साल में जाने के लिए हमें कितना आठ ही आठ ही चौंसठ स्क्वायर करना पड़ता है। अब ये नौ नौ इक्यासी आ जाएगा, ठीक है। अब इसको इंस्टालमेंट को बराबर कीजिए। इंस्टालमेंट को बराबर इसलिए करना है कि प्रत्येक साल हम इंस्टालमेंट बराबर दे रहे हैं। तब यहाँ नौ से गुना करेंगे, सॉरी यहाँ नौ से गुना कर दिए तो इंस्टालमेंट बराबर हो गया। अब नौ नौ में इक्यासी, इक्यासी और इधर आ गया मूलधन कितना आ गया नौ आठ ही बहत्तर, गुना करने पर तो बहत्तर आएगा, बहत्तर को एक सौ चौंसठ से जोड़ेंगे तो एक सौ छत्तीस आ जाएगा। हमारा मूलधन दिया हुआ है कितना अड़सठ सौ रुपया, अड़सठ सौ रुपया मूलधन दिया हुआ है, अड़सठ सौ रुपया मूलधन दिया हुआ है, तो मूलधन हमारा कितना आ गया, प्राइस आ गया एक सौ छत्तीस, एक सौ छत्तीस आ गया। और गुना करना है हमें किससे, इंस्टालमेंट करा कि प्रत्येक साल का इंस्टालमेंट निकाले तो प्रत्येक किस्त की राशि क्या है। प्रत्येक किस्त की राशि निकालने के लिए इक्यासी से गुना करेंगे, प्रत्येक निकालना है, टोटल निकालने के लिए बोलता तो टोटल जोड़ करके दोनों को निकालते हैं। अब यहाँ एक सौ छत्तीस को भागा देंगे, एक सौ छत्तीस से भागा देंगे पैंसठ सौ में, अड़सठ सौ में, तो कितना आ जाएगा छः पच्चीस तीस का शून्य बाकी तीन और तेरह पच्चीस पैंसठ तीन अड़सठ, पाँच बार में आपको डायरेक्ट कट रहा है पचास, ठीक है। पचास बार में डायरेक्ट कर दिया, पचास को गुना कर दिए इसमें आपका किस्त का मान आ जाएगा पाँच और आठ पच्चीस चालीस, चार हज़ार पचास रुपये आपका प्रत्येक किस्त का मान आ गया, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तेरह सौ साठ रुपये की राशि को आठ पूर्णांक तीन बटे चार परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से उधार दी गई तथा उसका वापस भुगतान दो बरा दो वर्ष के दो समान किस्त वार्षिक किस्त के द्वारा किया गया, तो प्रत्येक किस्त की राशि क्या है। इसमें ही प्रत्येक किस्त की राशि ही पूछा है। अब इसको बनाएं, पहले फ्रैक्शन में बदलें, पूर्णांक में है तो पहले पूर्णांक तोड़ें, तो आठ चौक बत्तीस और तीन पैंतीस बटा चार, पैंतीस बटा चार को अगर पूर्णांक में बदलेंगे, यानी देखिए पैंतीस बटा चार को हम पूर्णांक में बदलेंगे तो कितना, पूर्णांक के लिए परसेंटेज के बदले एक बटे सौ आता है नीचे। पूर्णांक में बदलने का तरीका यही है कि हमेशा एक बटे सौ नीचे एक बटे सौ से गुणा कर दीजिए परसेंटेज के बदले। अब इसको काटिएगा तो सात पचे पैंतीस आ जाएगा, अब बीस पचे सौ, तो सात पचे पैंतीस बीस पचे सौ, तो बीस चौक अस्सी, यानी कि सात बटे अस्सी आ जाएगा, ठीक है। अब इसको मिटा देते हैं, हमारा आ गया सात बटे अस्सी आ गया फ्रैक्शन।
सात बटे अस्सी, ठीक है। एक तरफ प्राइस लिख लीजिए, एक तरफ इंस्टालमेंट लिख लीजिए। प्राइस हमारा आ गया अस्सी है, अस्सी, और इंस्टालमेंट आ जाएगा सतासी, ऊपर जोड़ते हैं। अब इसको दूसरा साल का जो प्राइस आ जाएगा हमारा अठी अठी चौंसठ, चौंसठ सौ आ जाएगा। अब इसको जब स्क्वायर करेंगे तो आपका आ जाएगा पचहत्तर उनहत्तर, यानी कि पचहत्तर सौ उनहत्तर आ जाएगा, ठीक है। अब इसी को पहले इंस्टालमेंट बराबर कर लीजिए, तो इसमें भी सतासी से गुना कीजिएगा तो इंस्टालमेंट बराबर आ जाएगा, तो इसमें भी सतासी से गुना करना पड़ेगा, गुना सतासी गुना सतासी, ठीक है। इंस्टालमेंट बराबर हो गया। अब इसको गुना करेंगे तो आपका कितना आ गया, आठ सते छप्पन के छः, जीरो पहले बैठा लिया, आठ सते छप्पन के छः, बाकी पाँच आठ आठ चौंसठ पाँच कितना हो जाएगा उनहत्तर, चौंसठ पाँच उनहत्तर। अब इसको इधर जोड़ पा रहे होंगे, आ गया तेरह, तेरह हज़ार तीन सौ साठ, ठीक है। अब कह रहा है प्रत्येक किस्त का मान निकालिए, तो हमारा राशि दिया हुआ है तेरह हज़ार तीन सौ साठ, तो राशि निकल के डायरेक्ट आया है तेरह हज़ार तीन सौ साठ। अब प्रत्येक किस्त का मान तो इसमें गुना कर दीजिए, यानी पचहत्तर सौ उनहत्तर, पचहत्तर सौ उनहत्तर से गुना कर दिए। अब ये तो डायरेक्ट कट गया, हमारा आंसर आ गया पचहत्तर सौ उनहत्तर रुपया, ये प्रत्येक किस्त की हमारी राशि आ गई, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट question पे। नेक्स्ट question कर रहा है कि सुभाष ने रेफ्रिजरेटर इस शर्त पर खरीदा, इस शर्त पर खरीदा कि उसे सोलह सौ बीस रुपये खरीदने वक्त देने होंगे तथा प्रथम, द्वितीय और तृतीय वर्ष के अंत में इक्कीस सौ अठहत्तर, बाईस सौ निन्यानवे, छब्बीस सौ बासठ रुपये देने होंगे। तो चक्रवृद्धि ब्याज की दर दस परसेंट है, तो रेफ्रिजरेटर का मूल्य कुल क्या है। अब यहाँ समझिए, इसमें कह रहा है कि सुभाष ने एक रेफ्रिजरेटर खरीदा, तो रेफ्रिजरेटर खरीदने के वक्त सोलह सौ बीस रुपया दे दिया था, लेकिन कह रहा है पहला साल तुमको इक्कीस सौ अठहत्तर रुपया देना पड़ेगा, जो उधार रह गया। सोलह सौ बीस ही रुपया दिया था, बाकी सब उधार रह गया था। तो जो उधार रह गया, उधार में कह रहा है पहला साल इक्कीस सौ अठहत्तर रुपया देना होगा, दूसरा साल बाईस सौ निन्यानवे रुपया, तीसरा साल छब्बीस सौ बासठ रुपया देगा, तब जा कर के उसका मूल चुकेगा दस परसेंट के ब्याज के दर से। तो कह रहा है कि उस रेफ्रिजरेटर का कुल मूल्य कितना था, कुल मूल्य कितना था, तो इंस्टालमेंट दिया है ना, ये समझिए इंस्टालमेंट दिया है, तो हमें निकालना है कुल मूल्य। तब दस परसेंट को फ्रैक्शन में बदलेंगे तो एक तरफ प्रिंसिपल एक बटे दस आ जाएगा, तो एक तरफ प्रिंसिपल लिख लीजिए, एक तरफ इंस्टालमेंट लिख लीजिए। तो पहला साल दिया था दस रुपया मूलधन, तो मिश्रधन कितना दिया था, ग्यारह रुपया। दूसरा साल दिया था, इसका स्क्वायर कर दिए, दस दाएँ कि सौ रुपया मूलधन था तो उसको चुकाया था एक सौ इक्कीस रुपया ब्याज। अब तीसरा साल एक हज़ार रुपया जब मूलधन था तब इसको चुकाया तेरह सौ इकतीस रुपया, ठीक है। अब इसी में क्या कह रहा है कि पहला साल, पहला साल जो दिया था इक्कीस सौ, इक्कीस सौ अठहत्तर रुपया दिया था, तो पहला साल ये, ये मिश्रधन दिया था, तो मिश्रधन हमारा कितना ग्यारह, ग्यारह था। अब पहला साल कितना मूलधन कितना निकल के आएगा, दस से गुना करेंगे, ठीक है। अब दूसरा साल है, दूसरा साल दिया था बाईस सौ निन्यानवे, तो दूसरा साल बाईस सौ निन्यानवे दिया था मिश्रधन, यानी कि इंस्टालमेंट जो दिया था, तो दूसरा साल का इंस्टालमेंट कितना था एक सौ इक्कीस। अब इसी पे हम निकालेंगे मूलधन तो निकल के आ जाएगा सौ से गुना करेंगे, ठीक है। तीसरा साल दिया था कि छब्बीस सौ बासठ रुपया इंस्टालमेंट, तो तीसरा साल का इंस्टालमेंट कितना था तेरह सौ इकतीस, और गुना कितना करेंगे एक हज़ार करेंगे तो हमारा आ जाएगा क्या, ये निकल के आ जाएगा मूलधन। अब इसका टोटल मूलधन कितना होगा रेफ्रिजरेटर का, वो हमें निकालना है। अब इसको कैलकुलेशन करेंगे तो आपका आ जाएगा उन्नीस सौ अस्सी। अब इसको कैलकुलेशन करेंगे दूसरे वाले को आ जाएगा उन्नीस सौ। तीसरे वाले को अगर कैलकुलेशन करेंगे तो आ जाएगा दो हज़ार रुपया। मतलब इतना इतना रुपया मूलधन था, बाकी इतना रुपया था उसको देना पड़ा प्रत्येक साल। पहला साल इक्कीस सौ अठहत्तर, दूसरा साल बाईस सौ निन्यानवे, तीसरा साल बासठ, तो ब्याज की दर से दिया। अब मेन मूलधन यही था। अब ये मेन मूलधन था इतना थोड़ी, अब ये खरीदने वक्त सोलह सौ बीस रुपया और दिया था, खरीदने वक्त भी तो सोलह सौ बीस रुपया दिया था। अब टोटल को अगर जोड़ देंगे तो वो हमारा क्या आ जाएगा रेफ्रिजरेटर का कीमत। तो जीरो और आठ दो दस के शून्य बाकी एक, और नौ नौ अठारह, अच्छा चौदह एक पंद्रह के पाँच बाकी एक, अब फिर आ जाएगा चार दो छः एक सात, पचहत्तर सौ रुपया हमारा क्या था उस रेफ्रिजरेटर का कीमत था, जो कि हमको इंस्टॉलमेंट में इस तरह से लिया गया। चलिए आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक सिलाई मशीन की नगद कीमत बीस हज़ार रुपया है। एक सिलाई मशीन है, उसका नगद कीमत बीस हज़ार रुपया है, ठीक है। अब कह रहा है कि पाँच हज़ार नगद भुगतान तत्काल कर, पाँच हज़ार रुपया नगद भुगतान कर दिया। अगर तीन समान वार्षिक किस्त चुकाने का वचन देता है, यदि चक्रवृद्धि ब्याज का दर साढ़े बारह परसेंट हो तो प्रत्येक किस्त की राशि क्या है।
अब ये कह रहा है कि बीस हज़ार का सिलाई मशीन था, पाँच हज़ार रुपया चुका दिया, बचा पंद्रह हज़ार रुपया। तो पंद्रह हज़ार को बोला कि हम तीन साल में आपको तीन बराबर किस्त में हम दे देंगे। वो किस्त कितना कितना लगेगा, वो किस्त की मान हमें निकालना है। तो साढ़े बारह परसेंट को फ्रैक्शन में बदलेंगे तो साढ़े बारह यानी कि बारह तो हो जाएगा पच्चीस बटे दो, पच्चीस दो, एक बटे आठ। तो एक बटे आठ आ जाएगा हमारा फ्रैक्शन, ठीक है। तो एक तरफ प्राइस लिखते हैं, एक तरफ इंस्टालमेंट लिखते हैं। तो ये तीन साल का, तो आठ आठ आ जाएगा। फिर क्या आ जाएगा, पहला साल इंस्टालमेंट दिया नौ, दूसरा साल प्राइस चौंसठ तो इंस्टालमेंट दिए नौ नौ इक्यासी, तीसरा साल पाँच सौ बारह, तब ये आ गया कितना, नौ नौ इक्यासी सात सौ उनतीस, इतना का इंस्टालमेंट दिए, ठीक है। अब क्या करना है, इंस्टालमेंट को हमें बराबर करना है। तो इसमें हम नौ से गुना करेंगे तो ये बराबर हो जाएगा, इसमें इक्यासी से गुना करेंगे तो बराबर हो जाएगा। तो इधर भी इसमें इक्यासी से गुना करेंगे और इसमें नौ से गुना करेंगे, ठीक है। अब इसी को जोड़िए, मूलधन जोड़ना पड़ेगा क्योंकि मूलधन हमको पता है, तो मूलधन हमें जोड़ना पड़ेगा। इक्यासी गुने आठ करेंगे तो आठ इकाई आठ, आठ आठ चौंसठ, यानी छः सौ अड़तालीस आ रहा होगा। छः सौ अड़तालीस इसका आएगा, इसका आएगा नौ चौक छत्तीस के छः बाकी तीन, और नौ छः चौवन तीन संतावन, पाँच सौ छिहत्तर। अब इसको जोड़िएगा तो आठ छः चौदह दो सोलह के छः बाकी तीन, और चार तीन सात चार ग्यारह और दो तेरह, तेरह के तीन बाकी एक, और, और ये जगह पाँच दूनी दस छः सोलह एक सत्रह, यानी सत्रह सौ छत्तीस रुपया आएगा, सत्रह सौ छत्तीस रुपया। अब मूलधन हमारा बचा कितना था, बीस हज़ार में पाँच हज़ार तो दे ही दिए थे, तो पंद्रह हज़ार पर ने किस्त देना था, तो पंद्रह हज़ार रुपया मूलधन था, तो मूलधन हमारा कितना आ गया, सत्रह छत्तीस आ गया, सत्रह छत्तीस। अब इसको गुना करेंगे इंस्टालमेंट से, इंस्टालमेंट निकालना है सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस से गुना करेंगे, इसको काटेंगे आपको आएगा बासठ सौ निन्यानवे रुपया, जो कि ये प्रत्येक किस्त का मान आएगा। चलिए आप घर पे काट लेंगे बैठे बैठे, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक आदमी ने बाइक खरीदी और वादा किया कि 20 परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर 20 परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर आपको दस हज़ार आठ सौ की तीन बराबर किस्तें में पैसे चुका देगा, तो बाइक की कीमत ज्ञात करो। अब यहाँ देखिए ये क्या कह रहा है कि हम एक बाइक लिए, कह रहा है बीस परसेंट के दर से है, उस सब बाइक खरीदने वक्त एक रुपया भी नहीं दिया। अब बोल रहा है क्या कि बीस परसेंट के हम दर से आपको दस हज़ार आठ सौ रुपया प्रत्येक साल आकर के हम दे जाएंगे तीन साल, तो आपका बाइक का कीमत चुक जाएगा। ठीक है, तो कह रहा है बाइक का कीमत था क्या जो ये चुका रहा है। ठीक है, तो बीस परसेंट को फ्रैक्शन में बदलेंगे तो एक बटे पाँच आएगा, एक बटे पाँच आएगा तो एक तरफ प्राइज लिखेंगे, एक तरफ इंस्टालमेंट लिखेंगे। तो प्राइज पहला साल पाँच रुपया तो इंस्टालमेंट आ गया छः, दूसरा साल पच्चीस तो तीसरा साल आ जाएगा आपको छत्तीस, ये दूसरा साल। अब तीसरा तीसरा साल आ जाएगा, प्राइज आ जाएगा एक सौ पच्चीस और चौ तीसरा साल आ जाएगा इंस्टालमेंट छत्तीस का दो सौ सोलह हो जाएगा। यानी कि इसी को स्क्वायर और क्यूब करते चाहिए, जितना साल रहेगा जितना पार पावर हो जाएगा। अब इसको इंस्टालमेंट बराबर कर लिए, इसमें छः से गुना कीजिएगा, इसमें छत्तीस से गुना कीजिएगा तो आपका इंस्टालमेंट बराबर हो जाएगा। नहीं, इसमें हम छः से गुना करेंगे, इसमें हम छत्तीस से गुना करेंगे तो हमारा बराबर हो गया। इसमें छः से गुना करेंगे, इसमें छत्तीस से गुना करेंगे। अब इसको गुना कीजिएगा, छत्तीस पच्चीस सी से एक सौ अस्सी आ जाएगा इसका। अब इसका आ गया पच्चीस छः का डेढ़ सौ, इसका आ जाएगा डेढ़ सौ। ठीक है, अब इसको जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा चार पाँच आ गया और दस पाँच पंद्रह, चार सौ पचपन, चार सौ पचपन आ गया प्राइज। अब ये इंस्टालमेंट का मान आ गया। हमें प्रत्येक इंस्टालमेंट कितना दे रहे थे, दस हज़ार आठ सौ रुपया प्रत्येक इंस्टालमेंट दे रहे थे। तो प्रत्येक इंस्टालमेंट हमारा कितना था, दो सौ सोलह। प्रत्येक तो दो सौ सोलह आएगा ना, यहाँ भी छत्तीस छक्का दो सौ सोलह, छत्तीस और छक्का दो सौ सोलह, तो दो सौ सोलह आ गया प्रत्येक इंस्टालमेंट। अब हमें निकालना है कि बाइक की टोटल कितना कीमत कितना, तो टोटल कितना निकाल कर है चार सौ पचपन, चार सौ पचपन से गुना करेंगे। इसको काटिए, जब काटेंगे तो कितना काट लेंगे आप घर पे, इसे पाँच बार में कट जाएगा, पाँच बार में कटेगा, एक जीरो बैठाएंगे, यानी कि पचास बार में कटेगा। अब इसको गुना कर पा रहे होंगे, आपको आ जाएगा बाईस हज़ार सात सौ पचास रुपया आंसर आ जाएगा। यानी बाइक का कीमत था हमको बाईस हज़ार सात सौ पचास। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है कि कि किसी ऋण को दो समान वार्षिक किस्तों में लौटाना है, यदि ब्याज की दर प्रतिशत दस परसेंट है तो वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि ब्याज और प्रत्येक किस्त अंठावन सौ आठ रुपया है, तो इस योजना में कुल ब्याज ज्ञात कीजिए। मतलब इसमें कह रहा है ब्याज ज्ञात करना है कि ब्याज कितना हम दिए, मतलब उसका मूलधन और ब्याज कितना मिला वो हम निकालना है। तो दस परसेंट को आप फ्रैक्शन में बदल रहे होंगे तो एक बटा दस आएगा। तो एक तरफ प्राइस लिख लिए, एक तरफ इंस्टालमेंट लिख लिए। प्राइस पहला साल, ये कितने साल का है जी, दो साल का है कि तीन साल का है, दो समान किस्तों में दे रहा है। पहला साल दस रुपये दे रहा है तो इंस्टालमेंट दे रहा है ग्यारह, दूसरा साल प्राइस दे रहा है दस सौ तो इसका दे रहा है इंस्टालमेंट एक सौ इक्कीस। अब ये आ गया हमारा कितना, इसको सॉरी एक सौ बराबर कीजिए, इसको पहले बराबर कीजिए, चलिए यहाँ नहीं लिखते हैं, कहीं और लिख देते हैं दूसरे जगह। यहाँ पे प्राइस एक तरफ लिख दीजिए, एक तरफ इंस्टालमेंट लिख दीजिए। अब दस परसेंट को फ्रैक्शन में बदलिएगा तो एक बटे दस आ जाएगा। अब यहाँ पे पहला साल दस तो इंस्टालमेंट ग्यारह, दूसरा साल एक सौ तो दूसरा साल इंस्टालमेंट एक सौ इक्कीस। अब इंस्टालमेंट बराबर कीजिए। इंस्टालमेंट बराबर करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें ग्यारह से गुना करना पड़ेगा, तो इसमें भी ग्यारह से गुना करेंगे। इसमें ग्यारह से गुना करेंगे तो एक सौ दस आएगा, इसमें ग्यारह से गुना करेंगे तो एक सौ दस आ रहा होगा आपका, ठीक है। अब एक सौ दस इसमें जोड़िएगा तो आ जाएगा दो सौ दस। अब यहाँ आ जाएगा एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस आ जाएगा दो सौ बयालीस, दो सौ बयालीस। अब हमें निकालने के लिए कह रहा है कि टोटल ब्याज कितना दिए थे। अब देखिए इंस्टालमेंट टोटल दे दिए दो सौ बयालीस, अब मूलधन था हमारा दो सौ दस, तो हम कितना ज़्यादा दिए वो हमें देखना है। ज़्यादा कितना दिए, ब्याज निकालना देखना ज़्यादा कितना दिए। अब दोनों में अंतर घटाएंगे तो हमारा आ रहा होगा कितना, बत्तीस, घटाने पर बत्तीस आ रहा। तो यही तो हम इतना ज़्यादा दिए थे, दो सौ दस तो हमारा मूलधन ही था, और दे दिए कितना दो सौ बयालीस, यानी बत्तीस ज़्यादा दिए। तो हमारा प्रत्येक किस्त, प्रत्येक किस्त दिया हुआ है अंठावन सौ आठ रुपया प्रत्येक किस्त का मान दिया हुआ है, ठीक है। तो प्रत्येक किस्त अंठावन सौ आठ, तो प्रत्येक किस्त कहाँ है एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस प्रत्येक किस्त, तो एक सौ इक्कीस हो जाएगा यहाँ। अब निकालना कितना ब्याज दिए, यानी कितना सी आई दिए, ठीक है। और सी आई निकालना है तो यहाँ बत्तीस से गुना कर दीजिए। अब इसको काटें, अब इसको काटेंगे तो कितना बार में कटेगा, ये छोड़िए ना, डायरेक्ट अड़तालीस बार में कट जाएगा। अड़तालीस को बत्तीस से गुना कर लेंगे, अड़तालीस को बत्तीस से गुना कर लेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा पंद्रह सौ छत्तीस रुपया। इतना रुपया हम ब्याज दिए, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरेखा कोई धनराशि उधार लेती है और इसे प्रत्येक रुपये, प्रत्येक रुपये, इसे प्रत्येक पचपन सौ सैंतालीस रुपये, सॉरी, इसे प्रत्येक रुपये पचपन सौ सैंतालीस की दो समान वार्षिक किस्तों के वापस करती है, तो ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज के आधार पर की गई है, तो ब्याज का दर साढ़े सात परसेंट वार्षिक है द्वारा है भुगतान किया गया, तो कुल ब्याज ज्ञात कीजिए। इसमें भी सेम चीज़ है, कुल ब्याज ज्ञात करने के लिए बोल रहा है। पहले वाला क्वेश्चन और अभी वाला क्वेश्चन दोनों सेम है, तो दोनों सेम है तो कैसे बनेगा, सेम ही बनेगा। पहले साढ़े सात परसेंट को फ्रैक्शन में बदलिए, साढ़े सात परसेंट को फ्रैक्शन में बदलेंगे तो कितना आ जाएगा, साढ़े सात परसेंट को फ्रैक्शन में बदलेंगे तो पंद्रह बटे दो और बाकी बटा सौ आ जाएगा, तब आ जाएगा तीन बटे चालीस आ जाएगा। फ्रैक्शन इसका आ जाएगा तीन बटे चालीस आ जाएगा, ठीक है। तीन बटे जब चालीस आ गया तो एक तरफ प्राइस लिख लीजिए, एक तरफ इंस्टालमेंट लिख लीजिए। प्राइस हमारा पहला साल अगर चालीस दिए होंगे तो इंस्टालमेंट तैंतालीस हो जाएगा, और दूसरा साल कितना हो जाएगा, दूसरा साल चार चौक सोलह, सोलह सौ हो जाएगा। और दूसरा साल ये इसको स्क्वायर कीजिएगा तो तैंतालीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा, अठारह सौ उनचास, अठारह सौ उनचास हो जाएगा। अब इसको बराबर कीजिए, अब यदि हम बराबर करते हैं तो इसमें भी गुना करना पड़ेगा तैंतालीस से, इसमें भी गुना करना पड़ेगा हमको तैंतालीस से। इसको गुना करने पर हमारा कितना आ रहा होगा, सत्रह सौ बीस आ रहा होगा, यानी कि जीरो बैठाइए और चार, चार तिया बारह दो बाकी एक, चार चौक सोलह एक सत्रह सौ बीस, सत्रह सौ बीस आया। अब इसको ऐड कर पा रहे होंगे तो तैंतीस सौ, तैंतीस सौ बीस आ गया। इसको ऐड कीजिए तो इसको गुना करके तो दोनों दुगना है, इसको छत्तीस सौ अंठानवे हो गया, छत्तीस सौ अंठानवे दोनों का अंतर, यानी ब्याज निकालना है तो कितना ज़्यादा दिए तो ज़्यादा हो जाएगा हमारा तीन सौ अठहत्तर। ये हमारा सी आई आ जाएगा निकल के कि इतना रुपया हम ज़्यादा दिए जो ब्याज है। अब देखिए प्रत्येक किस्त का मान दिया हुआ है पचपन सौ सैंतालीस, प्रत्येक किस्त का मान दिया हुआ है पचपन सौ सैंतालीस बटा हमारा प्रत्येक किस्त का मान आ गया अठारह सौ उनचास, अठारह सौ उनचास, ठीक है। अब निकालना हमारा सी आई यानी कितना ज़्यादा दिए तो गुना क्या करना है तीन सौ अठहत्तर से, तीन सौ अठहत्तर से। अब इसी को काटिए, आपका आंसर आ जाएगा। ये कितना बार में कटेगा, नौ तिया सत्ताईस, चार तिया बारह, दो चौदह के चार बाकी एक, अठारह तिया चौवन, एक पचपन, मतलब तीन बार में आपको ये डायरेक्ट कट जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा। इसको गुना करने पर ग्यारह सौ चौंतीस रुपया, ग्यारह सौ चौंतीस रुपया हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इंस्टालमेंट वाला question इतने प्रकार से पूछा जाता है, आपको इतना ही ढंग से बनाना है, आप इसको प्रैक्टिस करेंगे आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, थैंक यू. अगला स्टार्ट करेंगे मिश्र समानुपात, उसके बाद पढ़ाया जाएगा काम और समय, ठीक है। तो अगला क्लास ज़रूर देखें। Thank you, bye bye.